हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारी। तो 10 मिनट का समय आपके पास और टॉप इक्यावन क्वेश्चंस के आपको आंसर देने हैं। आज का टेस्ट नंबर है 38। इससे पहले वाले अगर नहीं देखे हैं तो मैंने प्ले लिस्ट बना दी है, तो वहां पर जाकर आप सारे टेस्ट दे सकते हैं। और रिवीजन करना चाहें PDF से तो टेलीग्राम पे सारी की सारी आपको PDF मिलेगी। तो कर दीजिए एक बार फटाफट लाइक, ताकि एग्जाम से पहले पहले 100 टेस्ट का हमारा टारगेट है वो कंप्लीट हो जाए। और जितना भी आपका स्कोर रहे, जितने भी क्वेश्चन आप सही कर सकते हैं वो लास्ट में कमेंट करके बता देना। तो चलिए करते हैं शुरुआत क्वेश्चन नंबर से। पहला है कि स्वतंत्रता के समय राजस्थान में निम्न में से कौन सी रियासत मौजूद नहीं थी? कौन सी रियासत नहीं थी? सवाई माधोपुर नहीं थी, गंगानगर, भीलवाड़ा, नागौर, चित्तौड़गढ़, ये सारी रियासतें बाद में, तो डी हो जाएगा आपका राइट आंसर कि इनमें से कोई भी नहीं थी। ठीक है, अगला है कि शेखावाटी में कांतली नदी के प्रवाह क्षेत्र को क्या कहते हैं? कांतली नदी के प्रवाह क्षेत्र को कहते हैं तोरावाटी। तोरावाटी एक बोली भी है और इसी नदी के किनारे पर गणेश्वर सभ्यता और सुनारी सभ्यता विकसित हुई थी। सांचौर क्षेत्र को और किस नाम से जाना जाता है? सांचौर को राजस्थान का पंजाब कह देते हैं, सी आपका सही। अगला है कि चिड़ावा का गांधी किसे कहा जाता है? चिड़ावा का गांधी कहते हैं मास्टर प्यारेलाल गुप्ता जी को, 3 नंबर आपका सही आंसर। अगला है कि आदिवासियों का मसीहा किसे कहा जाता है? आदिवासियों का मसीहा कहते हैं मोतीलाल तेजावत जी को, जिन्होंने एक ही आंदोलन चलाया था, मातृकुंडिया से आप हुआ और मेवाड़ पुकार 21 सूत्री मांग पत्र जो था। चलिए, विराटनगर किस जनपद की राजधानी थी? विराटनगर जिसे वर्तमान में हम बैराट सभ्यता के नाम से जानते हैं, ये मत्स्य जनपद की राजधानी थी। बैराट सभ्यता जयपुर में है। अगला है कि राजस्थान का मिनी खजुराहो किस ऐतिहासिक स्मारक को कहा जाता है? मिनी खजुराहो कहते हैं भंडदेवरा के मंदिर को जो हाड़ौती में है। किराड़ू के मंदिर को कहते हैं राजस्थान का खजुराहो, ठीक है, और जगतंबिका के मंदिर को कहते हैं मेवाड़ का खजुराहो। सारे याद रखिए, तो इसका आंसर आपका बी हो जाएगा। वाल्मीकि ने राजस्थान के भूभाग को क्या नाम दिया था? वाल्मीकि जी ने राजस्थान के भूभाग को कहा था मरुकांतर, यानी 3 आपका सही आंसर। नेक्स्ट है कि सिरोही रियासत का आबू देलवाड़ा क्षेत्र राजस्थान गठन के कौन से चरण में शामिल हुआ था? देखो सिरोही वाला एरिया है ये तो छठे चरण में 1950 में जो है वो शामिल हो गया था, लेकिन आबू देलवाड़ा जो है ये सातवें चरण में शामिल हुआ था, यानी 1 नवंबर 1956 को लास्ट चरण में शामिल किया गया था। सिरोही का विलय 2 बार में होता है। अगला है कि प्राचीन ताम्रवर्ती नगरी को वर्तमान में क्या कहते हैं? तो आहड़ सभ्यता जो है उदयपुर की वो ताम्रवर्ती नगरी कहलाती थी, धूलकोट आहड़ क्षेत्र, तो राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। अगला है कि पीले पत्थरों का शहर उपनाम से राज्य का कौन सा नगर जाना जाता है? तो पीले पत्थरों का शहर पीला संगमरमर और पीला ग्रेनाइट जहां से मिलता है, तो जैसलमेर, सी आपका सही।
अगला है कि राजस्थान का नेहरू किस स्वतंत्रता सेनानी को कहा जाता है? राजस्थान का नेहरू कहते हैं पंडित जुगल किशोर चतुर्वेदी जी को। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? डी इसका सही है। अगला है कि राढ़ क्षेत्र किस जिले में आता है? तो राढ़ क्षेत्र आता है मेवात वाला एरिया, अलवर का क्षेत्र, यानी एक आपका सही। अगला है कि गोड़वाड़ प्रदेश राजस्थान के किस वृहत भू आकृति विभाग का हिस्सा है? तो यह तो पश्चिमी शुष्क प्रदेश है उसका हिस्सा गोड़वाड़ प्रदेश यानी लूनी बेसिन वाला एरिया जो है, लूनी बेसिन का जो एरिया है उसी कहते हैं। तो पश्चिमी शुष्क प्रदेश डी आपका सही। अगला है कि रेडक्लिफ रेखा का विस्तार राज्य में कहाँ से कहाँ तक है? तो गंगानगर का जो हिंदू कोल, हिंदूमल कोट जो है गंगानगर का, वहां से लेकर बाकासर बाड़मेर तक है। ठीक है, तो राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। राजस्थान पृथ्वी के किस भूभाग में है? जिसमें भारत है, यानी उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में। उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में भारत है और उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में राजस्थान, तो एक आपका सही आंसर। अगला है कि मालानी पर्वत राज्य के किन जिलों में है? मालानी पर्वत राज्य के कौन से क्षेत्र में आता है? चलिए क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो मालानी पर्वत बाड़मेर वाले क्षेत्र में, यानी जालोर बाड़मेर वाला एरिया, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, इसका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला है कि राज्य का कौन सा क्षेत्र बांगड़ प्रदेश कहलाता है? बांगड़ प्रदेश कहते हैं नागौर, सीकर, झुंझुनू वाला एरिया, और डूंगरपुर बांसवाड़ा को कहते हैं वागड़ प्रदेश। डूंगरपुर बांसवाड़ा वागड़ प्रदेश कहलाता है और बांगड़ प्रदेश कहलाता है। सी आपका राइट आंसर। अगला है कि अठारह चौदह सौ अड़सठ में मेवाड़ के इतिहास में कौन सी घटना घटित हुई थी? तो महाराणा कुंभाजी जो है उनकी हत्या कर दी गई थी उनके बेटे उदा के द्वारा कुंभलगढ़ के दुर्ग में। तो राइट आंसर आपका सी। बापा रावल मेवाड़ के किस शासक का विरुद्ध यानी दूसरा नाम है? तो कालभोज को ही बापा रावल कहते हैं। तो राइट आंसर आपका डी। और अगला है कि इनमें से कौन सा मुस्लिम शासक महाराणा सांगा का समकालीन था? तो महाराणा सांगा के समकालीन कौन कौन से शासक रहे थे? सिकंदर लोदी था दिल्ली में, गुजरात में महमूद बेगड़ा था और नादिर शाह खिलजी मालवा में था। ये राज्याभिषेक के टाइम की बात है 1509 में, बाद में हर जगह चेंज हो गए थे। तो डी हो जाएगा राइट आंसर, क्योंकि दिल्ली में बाद में सिकंदर लोदी बैठ गया था अगर आपको याद है, ठीक है, और मालवा महमूद खिलजी सेकंड आ गया था, तो बाद में चेंज भी हो जाते हैं। तो तीनों ही सही है, डी आपका सही। कौन सा ग्रंथ है जो महाराणा कुंभा के शिल्पी मंडन के द्वारा रचित है? एक तो कि मंडन किसके शिल्पी थे? महाराणा कुंभा के। उन्होंने रूप मंडन, राजवल्लभ मंडन, प्रसाद मंडन, रूपावतार मंडन, वास्तुशास्त्र, वास्तुसार मंडन, वास्तुमंडल सारे लिखे थे। डी आपका सही। किस राजपूत शासक को अंतिम हिंदू भारतीय हिंदू सम्राट के रूप में जाना जाता है? तो ये महाराणा संग्राम सिंह को कहा जाता है।
अगला है कि बलीचा गांव के पास छतरी किसकी बनी हुई है? चेतक की बनी हुई है, जो महाराणा प्रताप का घोड़ा था। मेवाड़ के किस शासक ने रासमंद झील का निर्माण करवाया था? तो रासी ने करवाया था। पहली झील जो अकाल राहत कार्य के लिए निर्माण करवाए गए थे, घेवर माता ने नींव रखी थी, इसी के पास घेवर माता का मंदिर भी है। पिछोला झील में जगत निवास महल का निर्माण किसने करवाया था? जगत सिंह सेकंड ने, और जगत सिंह प्रथम ने जग मंदिर। नींव तो हालांकि कर्ण सिंह ने रखी थी, पूरा जगत सिंह ने करवाया था। मोती मस्जिद निम्न में से किस नगर में है भी? तो ये बनी हुई है आगरा में। अगला है कि किस राजस्थानी ग्रंथ में अलाउद्दीन खिलजी के जालोर आक्रमण की 1311 की जानकारी मिलती है? कानड़देव प्रबंध। अगला है कि राजस्थान में व्यापक मात्रा में किन्नू का उत्पादन कहाँ पर होता है? किन्नू होता है गंगानगर में, तीन आपका सही। और वह फसल जो जून जुलाई में बोई जाती है, सितंबर अक्टूबर में काट ला, काट ली जाती है, स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं? तो सियालू खरीफ की फसल, तो राइट आंसर आपका डी है। अगला है कि पर्वतीय मिट्टी राजस्थान में कहाँ पाई जाती है? तो अजमेर, भीलवाड़ा, राजसमंद, पर्वतीय एरिया जो है सी आपका सही। अगला है कि बिजोलिया किसान आंदोलन में किस जाति के किसान सर्वाधिक थे? तो धाकड़ जाति के किसान सबसे ज्यादा थे। अगला है कि राजस्थान के राज्यों में वह कौन सा शासक था जो अपनी सेना लेकर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों की सहायता के लिए राज्य से बाहर गया था? तो बीकानेर के सरदार सिंह, एक आपका सही। अगला है कि ललित विग्रहराज ग्रंथ के लेखक कौन है? ललित विग्रहराज लिखा था सोमदेव जी ने, और ये विग्रहराज चतुर जो थे उनके दरबारी कवि थे। अगला है कि राजस्थान में मैंगनीज धातु का सबसे बड़ा उत्पादक जिला कौन सा है? तो मैंगनीज का सर्वाधिक उत्पादन होता है बांसवाड़ा जिले में। राजस्थान में भारी पानी का निर्माण किस जिले में होता है? भारी पानी का निर्माण चित्तौड़गढ़, रावतभाटा चित्तौड़गढ़ में, तो राइट आंसर आपका एक। और अगला है कि पानी का ठहराव अधिकाधिक करने हेतु स्कन पौंड योजना किस जिले में शुरू की गई? तो ये डूंगरपुर जिले में शुरू की गई। नेक्स्ट की बाड़मेर में उत्तरलाई और कवास क्षेत्र है वो किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो उत्तरलाई कवास है जिप्सम के लिए, ठीक है। बीकानेर, नागौर, बाड़मेर, जैसलमेर में उत्पादन ज़्यादा होता है इनका। और राजस्थान में कृषिगत औजार बनाने के लिए लघु कारखाने कहाँ पे बने हुए हैं? लघु कारखाने गदसीपुर में और गदसीपुर है गंगानगर में। नेक्स्ट की बरसिंगसर पावर स्टेशन कौन से जिले में स्थापित है? लिग्नाइट कोयले पर आधारित, तो बरसिंगसर है बीकानेर में, तो एक आपका सही। नेक्स्ट के राजस्थान में सरसों तेल उद्योग कौन से जिले में है? तो सेवर भरतपुर में, राइट आंसर आपका डी है। नेक्स्ट के राजस्थान में चुकंदर से चीनी बनाने का संयंत्र कहाँ पर है? गंगानगर शुगर मिल में, तो राइट आंसर आपका बी। और राजस्थान का सबसे प्राचीन और संगठित सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग, जिसकी पहली मिल लगी थी 1899 ब्यावर अजमेर में। अगला है कि सड़कों से जुड़े न्यूनतम गांव कहाँ पर है? तो सिरोही वाले एरिया में कम है, तो बी आपका सही।
अगला है कि राजस्थान में अश्व विकास कार्यक्रम कहाँ चलाया जा रहा है? तो ये जहाँ पर ज़्यादा है तो कौन सी है? बाड़मेर वाले एरिया में, सिवाना बाड़मेर में, तो बी आपका सही। और भारतीय लोक कला मंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई? देवीलाल सांबर के द्वारा। संस्कृत दिवस कब मनाते हैं? श्रावण पूर्णिमा को मनाया जाता है, सी हो जाएगा राइट आंसर। और अगला कि हमीर मदमर्दन के रचयिता कौन है, किसने लिखी थी? जय सी सूरी के द्वारा, बी आपका सही। अगला बोली और छलतर दे रखे हैं, कौन सा जोड़ा सही नहीं है? खेराड़ी बोली बांसवाड़ा के क्षेत्र में ठीक है, ढूंढाड़ी लावा टोंक वाले एरिया जयपुर में ठीक है, हाड़ौती झालावाड़ में ठीक है, मेवाती सवाई माधोपुर बनी अलवर वाला क्षेत्र जो है अलवर भरतपुर वाले क्षेत्र में डी आपका सही। अगले कि अजमेर जिले का कौन सा गांव हिल स्टेशन के रूप में प्रसिद्ध है? तो हिल स्टेशन के रूप में है टोडगढ़, एक आपका सही। और इक्यावन है कि तंग मोरखा गोरबंद पिलान ये किससे संबंधित है? तो ऊँट की सजावट से संबंधित है। तो इन इक्यावन में से आपका स्कोर क्या है, कितने सही के हैं, कमेंट करके बताइए। और दो चीज़ें, एक तो सारे के सारे वीडियो को लाइक करो ताकि हमारे सौ टेस्ट का टारगेट पूरा कंप्लीट कर पाए हम, और ये तभी पॉसिबल है जब आप लोगों का सहयोग रहे। दूसरा, रात को डेली आठ बजे हम रोज़ाना टॉपिक वाइज एक लाइव टेस्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो कर लीजिए, और पुराने वाले टॉपिक वाइज टेस्ट नहीं देखे हैं आपके एग्जाम के लिए तो प्ले लिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर आप देख सकते हैं। रिवीजन करने के लिए पीडीएफ लेना चाहते हैं तो टेलीग्राम पे जाइए, ये नाम सर्च कर लेना, अच्छे से स्पेलिंग देख लीजिएगा, और ये इंस्टाग्राम का लिंक है तो वहाँ पर भी आप मैसेज कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं अगर कुछ पूछना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, अगर कोई सुझाव देना चाहते हैं तो। तो चलिए मिलेंगे रात को आठ बजे एक नए वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के साथ। और आज का हमारा टॉपिक आपको याद ही होगा, आज का टॉपिक है जनसंख्या। तो डेली मैं टॉपिक पहले दिन ही बता देता हूँ ताकि अच्छे से आप तैयारी करके आ सकें। तो चलिए, थैंक यू सो मच।